साथियों, मैं भी आपकी तरह NCC में रहा हूँ, NCC से ही निकला हूँ, आपके बीच मैं उसी रास्ते से आया हूँ, मैं जानता हूँ कि NCC, NSS या Cultural Camp जैसी संथाएं, युवाओं को समाज और नागरिक कर्तवियों के प्रती जागरुक बढाती हैं। इस कड़ी में देश में एक और संगठन का निर्माण किया गया है। इस संगठन का नाम है माय युवा भारत। मैं आप से कहूँगा कि आप सभी माय भारत वॉलिंटर्स के रूप में खुद को रजिस्टर करें। माय भारत की वेबसाइट पर आउनलाइन विजिट करें। साथियों गणतंत्र दिवस के इस समारों के दोरान आपको लगातार ऐसे कारक्रमों में जाने का आउसर मिलने वाला है। परेड में भागीदारी के अलावा आप सभी कई एत्यासिक स्थानों पर भी जाएंगे और कई एक्सपर्ट से भी मिलेंगे। यह एक ऐसा अनुभव होगा जो आपको पूरे जीवन याद रहेगा। हर वर्ष जब भी आप गणतंत्र दिवस की परेड देखेंगे आपको ये दीन जरूर याद आएंगे। ये भी याद आएगा कि मैंने आप से कुछ बाते कही थी। इसलिए मेरा एक काम जुरूर करिएगा। करेंगे। जड़ा हाथ उपर करके बताईए। बेटियों की आवाज तेज हैं, बेटों की कम है। करेंगे। अब बराबरा बराबरा है। अपने अनुभव को कहीं किसी डायरी में जरूर लिखकर रख लिजिएगा। और दूसरा, गनतंत्र दिवस से आपने क्या सीखा। यह मुझे आप नमो एप पर भी लिखकर या वीडियो रेकॉर्ड करके भेजिएगा। भेजेंगे। आवाज दब गई। नमो एप के माद्यम से आज की युवापीडी मुझसे लगातार जूड़ी रह सकती है।